नेक्स्ट है ब्रोकरेज। तो ब्रोकरेज जो है उन व्यक्तियों के लिए यूज़ किया जाता है वर्ड जो कि ब्रोकर का काम करते हैं और ये जो ब्रोकर होते हैं ये बायर और सेलर के बीच में कॉन्टेक्ट करने में आपस में हेल्प करते हैं या उनको आपस में मीट करने में हेल्प करते हैं। ये मीडियम या मीडिएकर का जो है मीडियोकर का काम करते हैं बायर और सेलर के बीच में और इनको कमीशन जो है उतने ही शेयर्स पे कंपनी पे करती है जितने शेयर्स को इन्होंने कंपनी को सेल करने में हेल्प की है। कमीशन जो भी दिया जाता है ब्रोकर्स को उसको ब्रोकरेज का नाम हम देते हैं और यहाँ पर ब्रोकरेज का मतलब है कि वो कमीशन जो कि शेयर ब्रोकर्स को दिया गया है या किसी बैंकर्स को दिया गया है, क्योंकि उन्होंने अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की थी कंपनी के शेयर सेल करने में, यानी कि हेल्प की थी कंपनी को, कंपनी के शेयर पब्लिक को शेयर सेल करने में। यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि ब्रोकरेज की पेमेंट केवल उसी पर्सन को की जाती है जो प्रोफेशनली इस काम को जो है कर रहा है। किसी ऐसे इंडिविजुअल को ब्रोकरेज नहीं दिया जाता जो कि सिर्फ ऐसे ही उसका प्रोफेशन नहीं है बट ऐसे ही किसी कंपनी के शेयर खरीदने के लिए किसी को इंड्यूस करता है। यहाँ पर यह भी क्लैरिफाई करना ज़रूरी हो जाता है कि अंडरराइटर कमीशन और ब्रोकरेज दोनों डिफरेंट थिंग्स होती हैं। अंडरराइटर्स कमीशन जो है उन पर्सन्स को पे किया जाता है जो कि अंडरटेक करते हैं, वो ये आ, कहते हैं कि अगर कंपनी के शेयर नहीं बिकते हैं सारे तो वो खुद जो है कंपनी के शेयर बचे हुए ले लेंगे जितने पब्लिक ने नहीं लिए हैं। जबकि जो एक ब्रोकर होता है वो जो है सर्कुलेट करता है कंपनी का ऑफर पब्लिक के बीच में, जो कि इंटरेस्ट दिखाते हैं कंपनी के शेयर्स खरीदने में। और हम ये कह सकते हैं कि उसने कंपनी के शेयर्स खरीदने के लिए व्यक्तियों को सर्च किया जो इंटरेस्ट दिखा रहे हैं शेयर खरीदने में। नेक्स्ट है अंडरराइटिंग एंड प्लेसिंग। अब अंडरराइटिंग और प्लेसिंग में भी जो है डिफरेंस होता है। इन अंडरराइटिंग कॉन्ट्रैक्ट क्या माना जाता है कि अंडरराइटर ये एग्री कर रहे हैं कि पब्लिक अगर स्पेसिफिक नंबर ऑफ शेयर्स और डिबेंचर जो कंपनी ने ऑफर किए अगर उनको नहीं खरीदेगी तो अंडरराइटर खुद से ले लेंगे उन शेयर्स या डिबेंचर को जो भी पब्लिक ने नहीं खरीदी और उसके लिए पेमेंट कंपनी को कर देगी। जबकि प्लेसिंग में क्या होता है, प्लेसिंग में एक इंडिविजुअल और फर्म जो है लोकेट करती है बायर्स को, यानी कि ढूंढती है कंपनी के शेयर्स और डिबेंचर खरीदने के लिए बायर्स को, और इसके बदले में वो जो है कंपनी से कमीशन लेते हैं। और यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि जो प्लेसिंग होती है यहाँ पर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट एक तरीके से कंपनी और जो प्लेसिंग पार्टी है उसके बीच में नहीं होता है शेयर्स और डिबेंचर को खरीदने से रिलेटेड। यहाँ पर सिर्फ क्या होता है कि वो पब्लिक को इंड्यूस करते हैं शेयर्स और डिबेंचर खरीदने के लिए और उसी के ऊपर इनको कमीशन जो है दिया जाता है जितने शेयर्स और डिबेंचर इन्होंने कंपनी के बेचने में या खुद बेचे हैं या बेचने में कंपनी को हेल्प की है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि प्लेसिंग और ब्रोकरेज कहीं कहीं सेम है, बट अंडरराइटिंग में एक मोटी बात जो डिफरेंस जो नज़र आ रहा है कि अंडरराइटिंग का काम जो लोग करते हैं वो कंपनी को ये गारंटी भी देते हैं कि अगर पब्लिक आपके शेयर नहीं खरीदेगी तो वो शेयर जो है हम खरीद लेंगे। नेक्स्ट है इशू ऑफ शेयर।
तो देखिए इशू ऑफ शेयर क्या होता है? इनविटेशन होता है कंपनी की तरफ से पब्लिक को उसके शेयर्स में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए, और ये जो है काम कंपनी करती है एक प्रोस्पेक्टस के थ्रू, यानी कि ये इनविटेशन प्रोस्पेक्टस के थ्रू दिया जाता है। तो कंपनी जो है अपने शेयर इन तरीकों से जो है इशू कर सकती है। फर्स्ट है issue of share at par. जब कोई कंपनी अपने शेयर को उसके फेस वैल्यू पर ही पब्लिक के बीच में इशू करती है तो उसको at par share, issue of share कहा जाता है। जैसे कि मान लीजिए कंपनी के शेयर की वैल्यू जो है हंड्रेड रुपीज़ है और कंपनी उसको हंड्रेड रुपीज़ पे ही पब्लिक में इशू करती है तो वो शेयर इशू एट पार है। नेक्स्ट है issue of share at premium. Normally जो शेयर्स है कंपनी के वो एट पार ही इशू किए जाते हैं, बट कोई लीगल रिस्ट्रिक्शन नहीं है कंपनी के ऊपर कि वो नॉमिनल वैल्यू पर ही अपने शेयर बेचे या फेस वैल्यू पर ही बेचे। अगर कोई सक्सेसफुल कंपनी है, फाइनेंशियली साउंड है, जो कि पिछले कई सालों से डिविडेंड अच्छा डिक्लेयर करती आ रही है, तो वो अपने शेयर्स पब्लिक के बीच में प्रीमियम पर भी इशू कर सकती है। हालाँकि कंपनी एक्ट में प्रीमियम के बारे में कोई डेफिनेशन नहीं गिवन है, लेकिन जब कोई कंपनी अपने शेयर्स को उसके जो फेस वैल्यू है उससे ज़्यादा प्राइस पर बेचती है या इशू करती है तो हम उसको प्रीमियम मान के चलते हैं। हम ये कह सकते हैं कि कंपनी ने अपने नॉमिनल या फेस वैल्यू से जितना भी ज़्यादा प्राइस पर शेयर को इशू किया वो प्रीमियम है। फॉर एग्जांपल, अगर किसी कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू हंड्रेड रुपीज़ है और अगर वो कंपनी उसको वन ट्वेंटी रुपीज़ में पब्लिक में इशू करती है तो it means कि ट्वेंटी रुपीज़ जो है यहाँ पर शेयर प्रीमियम है। और यहाँ पर कोई रिस्ट्रिक्शन जो है शेयर्स के ऊपर प्रीमियम पर इशू करने से रिलेटेड कंपनी एक्ट में जो है नहीं लगाई गई है। कंपनी चाहे तो अपने शेयर्स जो है वो कर सकती है प्रीमियम पर इशू, पर कंपनी जो है इसके लिए आ, जो भी कुछ रूल रेगुलेशन है थोड़ा सा उनको फॉलो करने की ज़रूरत होती है। जैसे application of premium received on issue of share, कि कंपनी अगर इशू करती है शेयर प्रीमियम पर, चाहे वो उसको कैश में मिला है, चाहे वो उसको आ, हम ये कह सकते हैं कि एग्रीगेट अमाउंट के रूप में उसने लिया है, जिसको कि जो भी मतलब कि किसी भी रूप में उसको प्रीमियम अगर मिलता है तो वो उस अमाउंट को देख करके सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगी। और यहाँ पर जो भी प्रोविज़न शेयर कैपिटल से रिलेटेड होते हैं शेयर प्रीमियम कैपिटल अकाउंट में भी जो है इम्प्लीमेंट होते हैं। और इस सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट को कहाँ पर कंपनी यूज़ कर सकती है, फर्स्ट है राइटिंग ऑफ करने के लिए प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस को अनइश्यूड शेयर यानी कि बोनस शेयर इसमें से दिए जा सकते हैं अपने शेयर होल्डर को। राइटिंग ऑफ करने expenses, commission paid on shares and debenture, और providing premium payable on redemption of preference share और डिबेंचर जब रिडीम किया जाता है उनको, अगर उन पर कोई प्रीमियम कंपनी पे करती है for the purchase of its own share under section 68, तो इन सब कामों के लिए इस प्रीमियम को जो है यूज़ किया जा सकता है।
अगर कंपनी इन सब कामों के अलावा अगर इसको यूज़ करती है तो ये माना जाता है कि कंपनी अपने शेयर कैपिटल में जो है रिडक्शन कर रही है, जो कि अकॉर्डिंग टू लॉ अलाउ नहीं होता। क्योंकि जो शेयर प्रीमियम होता है या सिक्योरिटी प्रीमियम अमाउंट होता है उसको भी हम पेड अप शेयर कैपिटल का ही पार्ट मान करके चलते हैं कि ये उसका ही हिस्सा था। नेक्स्ट है issue of share at discount. कोई भी कंपनी जो है जब अपने फेस वैल्यू से कम पर शेयर इशू करती है उसको शेयर डिस्काउंट पर इशू करना जो है कहा जाता है। अगर नॉमिनल वैल्यू किसी की हंड्रेड रुपीज़ है और वो उसको नाइन्टी सेवन पे इशू करती है, it means कि उसने फेस वैल्यू से कम पर यानी कि तीन रुपये डिस्काउंट पर शेयर को जो है इशू किया है। जनरली कंपनीज़ को अलाउड नहीं है शेयर डिस्काउंट पर इशू करना। इसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस जो है वो लगाई गई है, जैसे कि बट एक बात और है कि मार्केट प्राइस अगर किसी कंपनी का एक सौ दस रुपया है और उसका फेस वैल्यू हंड्रेड है और अगर वो एक सौ पाँच में इशू करती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो डिस्काउंट पे इशू करे, यानी कि मार्केट प्राइस से कम पे इशू करना डिस्काउंट पे इशू नहीं कहा जाता। और जनरली अलाउ भी नहीं किया गया है डिस्काउंट पे इशू, बट इसकी कुछ एक्सेप्शन है। जब मान लीजिए अगर कोई कंपनी सेक्शन 54 जो कि ये कहता है कि शेयर को इशू नहीं करना है, अगर उसकी प्रोहिबिशन यानी कि उसको तोड़ता है, उसको फॉलो नहीं करता है, तो अगर इस तरीके से किसी ने शेयर डिस्काउंट पे इशू किया है तो उसको जो है वॉइड माना जाता है। और अगर कोई कंपनी इसका उल्लंघन करती है, कंट्रावीन करती है इस प्रोविज़न का, तो वो कंपनी के लिए पनिशेबल एक्ट हो जाता है, जिसमें कंपनी के ऊपर एक लाख रुपए से लेके पाँच लाख रुपए तक का फ़ाइन लग सकता है। और एवरी ऑफिसर जो इसमें एक्टिव था या जिसका डिफ़ॉल्ट ये था उसको सज़ा भी दी जा सकती है छः महीने की, और उसके ऊपर भी फ़ाइन जो है लग सकता है एक लाख रुपए से लेके जिसको पाँच लाख रुपए तक बढ़ाया जा सकता है, या फिर दोनों भी, यानी कि उसको छः महीने की सज़ा और फ़ाइन भी उसके ऊपर हो सकता है। हालाँकि कंपनी अमेंडमेंट एक्ट 2017 में कंपनी को डिस्काउंट पे शेयर इशू करने के लिए जो है अपने क्रेडिटर्स के बीच में या स्टैट्यूटरी रेजुलेशन प्लान या डेट रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम के अंतर्गत जो है अलाउ कर दिया गया है। नेक्स्ट है बुक बिल्डिंग। बुक बिल्डिंग आप प्रोस्पेक्टस वाले चैप्टर में कर चुके हैं, तो यहाँ आपको दोबारा से करने की ज़रूरत नहीं है, आप वहीं पर जो है उसको करें और अगर आपसे पूछा जाता है तो वही आप सेम जो है आंसर भी दे सकते हैं। नेक्स्ट है issue of sweat equity share. अब क्या होता है कि कई बार जो है कंपनी अपने शेयर्स अपने एम्प्लॉयज़ या डायरेक्टर्स को डिस्काउंट पर इशू करती है, और वो भी कैश के बदले में नहीं, उनको किस लिए इशू किए जा रहे हैं एम्प्लॉयज़ डायरेक्टर को कि उन्होंने जो है अपनी सर्विसेज कंपनी के लिए प्रोवाइड की है, उन्होंने कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो है कंपनी को दिया है या कोई वैल्यू एडिशन जो है कंपनी के नाम पे किया है। तो इक्विटी शेयर जब इस तरीके से दिए जाते हैं डायरेक्टर्स या एम्प्लॉयज़ को अदर देन कैश कि उन्होंने कंपनी में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की या कंपनी के लिए अच्छा काम किया, तो उसको हम स्वेट इक्विटी शेयर जो है कहते हैं। Section 54 of the company act 2013 ये बताता है कि अगर कोई company sweat equity share issue करना चाहती है तो उसको ये कंडीशंस जो है फुलफिल करनी होती है। स्वेट इक्विटी शेयर कोई कंपनी तभी इशू कर सकती है जब उसने स्पेशल रेजुलेशन पास किया कंपनी के जनरल मीटिंग में, और ये रेजुलेशन स्पेसिफाई करेगा कि कितने number of share, current market price उसका क्या है, क्या उसका कंसिडरेशन होगा और किस क्लास के जो है शेयर्स ये है और डायरेक्टर्स एम्प्लॉयज़ किसको ये इशू किए जा रहे हैं। और कंपनी को बिजनेस स्टार्ट किए हुए कम से कम एक साल जो है हो जाना चाहिए, यानी कि उससे कम पीरियड ना हो। हालांकि बाद में अमेंडमेंट करके एक साल के पीरियड में भी, एक साल के पीरियड के अंदर भी हम ये कह सकते हैं कि within one year from the date of commencement of business भी स्वेट इक्विटी शेयर इशू किए जा सकते हैं। स्वेट इक्विटी शेयर कंपनी जो है अगर कोई ऐसी है जिसके जो शेयर है वो स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है या स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा सेल एंड परचेज किसी कंपनी के शेयर्स की होती है, तो वहाँ पर उसको जो है security exchange board of India के भी rule regulation sweat equity share issue करते हुए करना चाहिए। हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि कोई भी लिमिटेशन, रिस्ट्रिक्शन या provision related to equity share भी इस सेल भी एप्लीकेबल इन शेयर्स के ऊपर भी ऐसे ही लागू होगी जैसे कि इक्विटी शेयर्स पे होती थी। नेक्स्ट है आपका बोनस शेयर। तो बोनस शेयर जो है, जो कंपनी जिनके पास पर्याप्त मात्रा में प्रॉफिट्स होते हैं और या प्रॉफिट्स या रिजर्व होते हैं, बट उनके पास अगर मान लीजिए कैश नहीं है तो वो डिविडेंड कैश में ना देकर शेयर्स के रूप में कई बार दे देते हैं। यानी कि वो अपने जो पुराने शेयर होल्डर है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, उनको डिविडेंड कैश में ना देकर फ्री में बोनस शेयर जो है वो दे देते हैं। ये शेयर्स फुली पेड अप होते हैं और इनको बोनस शेयर कहा जाता है। इन अदर वर्ड्स हम ये भी कह सकते हैं कि बोनस शेयर जो है वो डिविडेंड की जगह पर जो है दिए जा रहे हैं और बोनस शेयर उन्हीं लोगों को दिए जाते हैं जो पहले से ही एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर होते हैं और उनको प्रपोर्शनेटली जो है ये दिए जाते हैं शेयर्स। और यहाँ पर क्या होता है कि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को additionally fully paid up share जो है मिल जाते हैं और बाद में जब भी उनको कभी भी डिविडेंड मिलेगा तो वो इन बढ़े हुए शेयर्स पे मिलेगा। मान लीजिए मैं कंपनी में हंड्रेड शेयर रखती थी और कंपनी जो है हंड्रेड शेयर पे अगर दस बोनस शेयर देती है तो अब मेरे पास शेयर हुए hundred plus ten one ten और आगे से जब भी डिविडेंड या प्रॉफिट मुझे मिलेगा तो वन टेन शेयर पर ही मिलेगा। यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि कंपनी की जो इशू शेयर कैपिटल है वो इंक्रीज हो जाती है, जबकि जो एसेट है वो बिल्कुल सेम रहती है। कैसे हुआ कि लाइबिलिटी साइड में जो हमारे प्रॉफिट थे वो अब कैपिटल में कन्वर्ट हो गए हैं और रिजर्व एंड कैपिटल का पार्ट जो है कम हो जाता है, शेयर कैपिटल का बढ़ जाता है, जबकि एसेट साइड में हमारी जो एसेट्स है वो एज it is रहती है। ऐसा जनरली कंपनी तब करती है जब उसको लगता है कि अपनी बैलेंस शीट में एक गैप को उसको ठीक करने की ज़रूरत है। यानी कि अगर बैलेंस शीट को देखने से ये लग रहा है कि एसेट्स जो है वो बहुत ज़्यादा है और कैपिटल बहुत कम है, बहुत कम पैसा लगा करके जो है अर्निंग की गई है तो उस उस केस में जो है कंपनी बोनस शेयर इशू करती है डिविडेंड कैश में देने की बजाय। कुछ कंडीशंस
यहाँ पर भी पूरी करनी होती है कंपनी को, जैसे कि जो बोनस शेयर दिए जाएँगे वो तभी दे सकती है कंपनी जब कंपनी के पास सफिशिएंट अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है। दूसरा, कंपनी ने अपने आर्टिकल में ये पॉइंट डाला हुआ है कि वो अपने रिजर्व्स और प्रॉफिट्स को जो है कैपिटलाइज कर सकती है इशू ऑफ बोनस शेयर करके, और एक सूटेबल रेजुलेशन जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में पास इससे रिलेटेड कर लिया गया हो। साथ ही कंपनी एक फॉर्मल अप्रूवल जो है शेयर होल्डर से भी ले ले इससे रिलेटेड जनरल मीटिंग बुला करके शेयर होल्डर की। अगर कंपनी कोई भी डिफ़ॉल्ट किया है कंपनी ने, जो भी उसने डिबेंचर या लोन वगैरह लिए उन पर इंटरेस्ट की पेमेंट में या प्रिंसिपल की पेमेंट में, तब जो है कंपनी इनको इशू बोनस शेयर को इशू नहीं कर सकती है। अगर कंपनी ने कोई डिफ़ॉल्ट नहीं किया है अपने एम्प्लॉयज़ की किसी भी तरीके की पेमेंट में, यानी कि कंपनी उनको सैलरी भी दे रही है उनके प्रोविडेंट फंड में या ग्रेचुइटी बोनस में भी पैसा डाल रही है, तो भी कंपनी बोनस शेयर इशू कर सकती है। अगर उसने डिफ़ॉल्ट किया तो वो बोनस शेयर नहीं कर पाएगी। पार्टली पेड अप शेयर अगर किसी कंपनी के है बोनस शेयर इशू करने की डेट पे, तो पहले उनको फुली पेड अप बनाया जाएगा, तभी बोनस शेयर जो है कंपनी जारी कर सकती है। साथ ही कंपनी को जो भी कंपनी एक्ट की कंडीशन है उनको सभी को फॉलो करना चाहिए और बोनस शेयर तभी जो है कंपनी जारी कर पाएगी।